अगर आपकी मोटरसाइकिल के visor में से या फिर front वाले एरिया से अनोइंग इरिटेटिंग Vibrations आ रही हैं, आपको rattling नॉइजेज आ रही हैं, जिनकी वजह से आप मोटरसाइकिल चलाते टाइम इरिटेट हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, then ये वीडियो आपको पूरी देखनी चाहिए, because इस वीडियो में हम यूनिवर्सली जानेंगे कि आप किसी भी मोटरसाइकिल के visor की जो rattling नॉइज़ है उसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। सो हाय एवरीबॉडी, मेरा नाम है jeet, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। And without wasting much time let's get started.
But उससे पहले बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं Carpium bike scanner. Basically Carpium bike scanner की हेल्प से आप अपनी bike को प्रॉपर्ली स्कैन कर सकते हैं, उसके कोड्स हैं उनको डायग्नोज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, सर्विस रीसेट कर सकते हैं एंड साथ ही साथ जो लाइव डेटा है bike का उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं।
एंड अभी इनकी वेबसाइट पे समर सेल चल रही है जिसमें इनके सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर आपको फ्लैट 15% का डिस्काउंट मिल जाएगा। So link is in the description, do check it out. And अभी back to the video. Alright, तो सबसे पहले ये जो मोटरसाइकिल है पर्टिकुलर, इसमें जो Vibrations आ रहे हैं एक बार मैं आपको वो चेक करा देता हूँ, उसके बाद में आप अपनी bike के Vibrations को कैसे फाइंड आउट करें उसके बारे में बात करेंगे। तो अभी मैं जो इंजन है उसको स्टार्ट करूँगा और उसके बाद में आप यहाँ पर इस side में जो Vibrations हैं उनको नोटिस करना। अभी अगर मैं ये जो एरिया है इसको दबा के रखूँगा तो Vibrations कम हो जाएंगे, तो मैं अभी आपको वो करके दिखाता हूँ। तो बात साफ है कि ये जो एरिया है इस side का और इस side का, सबसे ज़्यादा जो Vibrations हैं इस मोटरसाइकिल में यहाँ से क्रिएट हो रहे हैं। अब उसके पीछे का रीज़न क्या है? उसके पीछे का रीज़न है बैड इंजीनियरिंग। अब हाँ, सुनने में अजीब लगेगा, माना सिंगल सिलेंडर इंजन है, वाइब्रेट करेगा ही, और जनरली काफ़ी इंजन डिज़ाइंस ऐसे होते हैं जिनमें Vibrations आते ही हैं। 4000 आरपीएम पे, किसी इंजन में 5000 आरपीएम में, ज़्यादातर जो सिंगल सिलेंडर इंजन्स हैं उनमें एक वाइब्रेशन का स्पोर्ट होता है, लेकिन उस स्पोर्ट के साथ आप डील कैसे करते हैं उसको गुड इंजीनियरिंग बोला जाता है, और अगर आप उसमें फेल हो जाते हैं तो वो बैड इंजीनियरिंग होती है। अब इसमें हुआ क्या है कि ये जो windshield है, विंड स्क्रीन इसको बोलते हैं, ये, ये पूरा visor है, ये headlight है और ये विंड स्क्रीन है। तो विंड स्क्रीन और visor का जो कनेक्टिंग पॉइंट है वो इस एरिया में इतना स्ट्रॉन्ग नहीं बनाया है कंपनी ने कि वो आपस में इतना अच्छे से चिपका रह सके कि उसमें Vibrations की वजह से मोशन ना हो। अब हो क्या रहा है, Vibrations क्यों हो रहे हैं? वाइब्रेशन इसलिए हो रहे हैं क्योंकि ये जो visor है ये हिल रहा है और ये हिल रहा है, लेकिन इन दोनों की जो फ्रीक्वेंसी है वो सेम नहीं है और उसकी वजह से ये आपस में टकरा रहे हैं और ये आवाज़ आ रही है। तो इसकी तो प्रॉब्लम ये है, लेकिन आपकी bike में अगर Vibrations आए front की side से तो वो कहाँ कहाँ से हो सकते हैं? तो सबसे पहली जो जगह है Vibrations की वो यही है जहाँ पर visor और आपकी जो विंड स्क्रीन है वो कनेक्ट होते हैं। तो ये जो लाइन है यहाँ पर आपकी मोटरसाइकिल है, उसमें अगर इंजीनियरिंग प्रॉपर्ली नहीं करी होगी दोनों पार्ट्स की तो उसमें Vibrations आ सकते हैं। दूसरा, headlight और visor और विंडस्क्रीन, ये तीनों हिस्से आपस में जहाँ पर इंटरकनेक्ट कर रहे हैं, अब हर bike का अलग-अलग होता है इसलिए समझा रहा हूँ, वहाँ पर Vibrations आ सकते हैं। उसके अलावा ये जो पूरी अपनी housing है ये अपनी हो गई front आउटर housing. अब ये जिसमें लगती है वो है इनर housing, जो कि ये आप देख सकते हैं। तो ये जो meter है ये इनर housing में लगा हुआ है। तो ये जो Plastic का पीस है आप देखेंगे तो ये दोनों एकदम पास-पास चल रहे हैं एक दूसरे के और ये ऐसे ही हैं ऑल ओवर द प्लेस. तो ये आपस में टकरा करके भी rattling नॉइस है वो क्रिएट कर सकते हैं, Vibrations हैं वो आपको यहाँ से सुन सकते हैं। तो ये हो गया। उसके अलावा जो लास्ट एरिया बचता है वो है आपका स्पीडोमीटर का। तो कई बार क्या होता है कि meter है उसकी जो housing है वो कुछ इस तरीके से डिज़ाइन करी जाती है कि उसका नीचे वाला जो सेक्शन है वो आपकी इनर cowl या फिर आपकी जो विंड स्क्रीन है उससे टकराने लगता है और उससे जो rattling नॉइज़ है वो क्रिएट होने लगती है। अब सही वर्ड जो है वो rattling है, लेकिन Vibrations ईजिली समझ में आता है, इसलिए मैं Vibrations वर्ड है वो यूज़ कर रहा हूँ। तो आप अपनी मोटरसाइकिल को स्टार्ट करें, जितने आरपीएम पर या जितनी एक्सेलरेशन पॉइंट है उस पर आपको चलाते टाइम वाइब्रेशन महसूस होते हैं, उस पर उसको लेकर के जाएं और फिर फील करें कि कहाँ से आवाज़ आ रही है, rattling नॉइज़ है वो कहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है, या फिर ये जो सेक्शन है यहाँ से आ रही है, या फिर आगे से आ रही है। तो आपको 10-15 मिनट 20 मिनट जो भी लगे आप अपना टाइम लीजिए और जो Vibrations हैं वो अपनी मोटरसाइकिल में कहाँ से आ रहे हैं वो फिगर आउट करिए। प्रोसेस मोर और लेस द सेम ही रहेगी, लेकिन फिगर आउट करना ज़रूरी है। आपने सीधा ही visor खोल लिया, आपने दो चार जगह जो फॉर्म है जो मैं आगे बताऊंगा वो लगा दी, वापस फिट कर दिया, वो फिर से वाइब्रेट कर रहा है क्योंकि आपने पॉइंट नहीं पकड़ा। सबसे पहले जो बीमारी है उसको पकड़िए, सबसे पहले ये देखिए कि rattling नॉइज़ है वो आ कहाँ से रही है। इस केस में ये दो जो पार्ट्स हैं उनमें से rattling नॉइज़ आ रही है। और इस पर्टिकुलर मोटरसाइकिल के बारे में एक बात मैं आपको बता देता हूँ, हल्के जो Vibrations हैं, हल्की जो rattling है वो रहेगी, लेकिन ये जो है ये इतनी ज़्यादा अनोइंग है कि ये bike चलाई भी नहीं जाती है। हेलमेट के अंदर भी ये बजता हुआ सुनता है एक पर्टिकुलर स्पीड पर, एक पर्टिकुलर आरपीएम पर, इसलिए इसको fix करना ज़रूरी है। ऐसे ही एक एग्जांपल दूं तो अपाचे आरटीआर 180 और 160 जो मोटरसाइकिल्स आती थी उनमें जो meter का एरिया था और जहाँ पर जो विंड स्क्रीन लगती थी उसके बीच में फोम लगानी पड़ती थी, अदरवाइज़ चार से पाँच हज़ार आरपीएम के बीच में इतनी गंदी rattling नॉइज़ होती थी कि वो bike चलाई नहीं जाती थी। तो ऐसे ही हर bike का अलग अलग स्पॉट हो सकता है, अलग अलग आरपीएम स्पॉट हो सकता है, लेकिन आपको वो फिगर आउट करना ज़रूरी है। तो जब फिगर आउट हो जाए तब जो visor है उसको रिमूव कर लेना है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इस पर्टिकुलर bike में एक स्क्रू यहाँ पर है, एक स्क्रू यहाँ पर है और दो ऐसे ही स्क्रू, एक यहाँ पर और एक इस side आपको देखने को मिलेंगे। इन चारों स्क्रूज को निकाल करके हम इस visor को निकाल सकते हैं। आपके पास दूसरी bike है तो उसका अलग तरीका हो सकता है। इस वीडियो में हम visor कैसे खोलते हैं उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, उसकी जो rattling नॉइज़ है उसको कैसे fix करते हैं उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो अब ये जो visor है इसको मैं रिमूव करता हूँ। visor को निकालते टाइम उसके जो भी कनेक्शंस वगैरह हैं इलेक्ट्रिकल्स के, उनको रिमूव करना ना भूलें। और इनमें थोड़े बहुत टैप्स वगैरह बना के रखे होते हैं ताकि ये प्रॉपरली लॉक वगैरह हो सकें, तो उनको भी थोड़ा सा ध्यान से निकालें, अदरवाइज़ आप कुछ तोड़ देंगे तो फिर वो चीज़ वाइब्रेट करने लग जाएगी। So there we have it. और इसमें ये सेक्शंस आप देख सकते हैं कितने पुअरली डिज़ाइंड है और इन्हीं की वजह से जो rattling है वो आ रही है, ये दोनों side है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो विंड स्क्रीन है उसको visor से अलग करेंगे, जिसके लिए चार स्क्रूज खोलने पड़ेंगे। और स्क्रूज़ को निकालने के बाद में इसके जो टैब्स हैं इनको पुल आउट करके जो विंड स्क्रीन है उसको केयरफुली निकालना है। ये काफ़ी फ्रेजाइल आइटम्स होते हैं, इनको अगर आप केयरफुली नहीं निकालेंगे तो ये टूट भी जाएंगे। सो ये है visor में अंदर का हिस्सा जिसके ऊपर विंड स्क्रीन है वो लगी रहती है। तो हमें ये जो एरिया है मेजरली इस पर फोकस करना है, लेकिन उसके अलावा एक चीज़ मैं नोटिस कर रहा हूँ कि यहाँ पर जो डैम्पिंग फोम टाइप है वो थोड़ी बहुत लगा भी रखी है, लेकिन ये सफिशिएंट नहीं है। सो मेरा प्लान ये है कि ये जो तीन सेक्शंस बने हुए हैं और दो सेक्शंस जो ये यहाँ पर बने हुए हैं, इन पर मैं जो डैम्पिंग फोम मेरे पास है वो लगाने वाला हूँ। और ये जो एरिया है इस पर यहाँ पर लगाने की कोशिश करूँगा, जितनी मैं लगा सकता हूँ उतनी लगाऊंगा। उसके अलावा ये जो लाइन है ये विंड स्क्रीन में जहाँ पर मुझे दिखेगी, मैं एक बार इसको लगा करके सैंपल करके देख लूँगा, वहाँ पर मैं फोमिंग करूँगा। और ये वाली जो side है और ये वाली जो side है इस पर मैं फोमिंग करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो फोम टेप मैं यूज़ करने वाला हूँ उसकी बात करते हैं। तो ये है वो टेप, इसको फोम टेप बोल सकते हो या फिर इंसुलेशन टेप बोल सकते हो। ये बेसिकली नाइट्राइल मटेरियल है और ये आपको एक फोम की लेयर प्रोवाइड करा देता है। तो इसको आप जिन भी दो पैनल्स के बीच में लगाओगे उनके बीच में ये बेसिकली एक कुशन टाइप क्रिएट कर देगा, जिससे कि वो आपस में रब करके rattle नहीं करेंगे। बस यही गोल है इसका। और ये काफ़ी बड़ा रोल आया था, लेकिन बहुत सारी बाइक्स वगैरह कार्स वगैरह के पैनल्स में मैंने इसको यूज़ कर लिया है, तो ये थोड़ी सी बची हुई है, लेकिन इसके लिए काफ़ी है। तो ये अमेज़ोन से परचेस करी थी मैंने और बहुत सही लगी मेरे को। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, आपको अगर चाहिएगी तो वहाँ से आप परचेस कर लेना। तो अभी इसके पीसेस वगैरह कट करता हूँ। ये बेसिकली इस side तो फोम है और इसके पीछे की side इसमें एक सेल्फ एडेसिव की लेयर आती है। तो ये जो इसका बैक है इसको पील कर देंगे तो उसके बाद में ये कहीं पर भी आप चिपका सकते हैं। तो इसको कट करके जहाँ जहाँ जैसे जैसे मैंने प्लान करा है वैसे वैसे मैं इसको लगाता हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों को शोकेस करता हूँ। Alright, so done with the damping. <laughs> अब यार भावनाओं में मैं कुछ ज़्यादा ही बह गया, लेकिन आप समझ लो यार मैं कितना इरिटेट हो रखा हूँ इस वाइब्रेशन से कि मैंने इतनी जो फोमिंग है वो कर दी है। हालांकि इससे कुछ नुकसान नहीं है, ना ही तो कोई वजन बढ़ा है, मतलब पॉइंट ग्राम में ये जो इतना मटेरियल मैंने ऐड करा है वो काउंट होगा, तो उससे क्या ही फ़र्क पड़ेगा। और ये फोम है तो ये अच्छे से दब जाती है, तो पैनल वगैरह हैं वो फिट होने में भी कोई इशू नहीं आएगा। और यहाँ पर मैंने एज यू कैन सी काफ़ी सारी लगा दी है और इधर भी, और इसमें मैंने एक यहाँ पर लगाई है और एक यहाँ पर। सो होपफुली वाइब्रेशन नहीं आने चाहिए यार, बाकी अभी भी आएंगे तो क्या ही कह सकते हैं। खैर अभी चेक कर लेते हैं जल्दी से। मैं इन सबको फिट करके ये जो असेंबली है इसको अपनी जो मोटरसाइकिल है उसमें लगा करके फिट करता हूँ। अब सेम प्रोसेस है तो दिखाने का कोई मतलब नहीं है, और आपको जो Vibrations हैं वो चेक कराता हूँ कि गए या नहीं गए। Alright, so done with the assembly. अभी मैं इंजन को स्टार्ट करके सेम उतने ही आरपीएम पर लेकर के जाता हूँ and let's see what happens. इस side से जो Vibrations के कारण जो rattling हो रही थी दोनों पैनल्स के आपस में टकराने की वजह से, वो जा चुकी है। एक बार फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, एक नई चीज़ बताता हूँ, वो नोटिस करना। जब मैं चार पाँच हज़ार आरपीएम के समथिंग या फिर जो वाइब्रेशन वाले आरपीएम हैं उनके समथिंग जाऊँगा तो ये पूरा visor वाइब्रेट करता हुआ दिखेगा आपको कुछ इस तरीके से। तो इस पर फोकस करना और सुनने की कोशिश करना, आपको कोई rattling sound अगर सुने तो। तो अभी मैं एक काम और करता हूँ, आपको बिफोर वाली जो फुटेज है वो और अभी जो आफ्टर वाली फुटेज है वो दोनों एडिट करके side बाय side कंपेयर कराने की कोशिश करता हूँ। तो बस गाइज इस वाली वीडियो में इतना ही था। आपने देखा कि कैसे हम जो Vibrations हैं उनको fix कर सकते हैं। ये किसी भी मोटरसाइकिल पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको उसका visor खोलना, विंडस्क्रीन खोलना समझ में नहीं आ रहा है तो आप सर्विस सेंटर या फिर mechanic के पास जा कर के जिसको उसका visor खोलना आता है उससे उसको खुलवा सकते हैं। डैम्पिंग वाला काम आप कर लेना। और जो फोम टेप है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। मैं मिलूँगा आपसे ऐसे ही किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।